हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S smart classes में। आज के इस वीडियो में हम NCERT polity class seven का चैप्टर फाइव कंप्लीट करेंगे। औरतों ने बदली दुनिया। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको इसमें मिलेंगे। एग्जाम में भी इसके क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। साथ ही में देखिए दस बजे आपकी हिस्ट्री की क्लास हो चुकी है और बारह बजे पर डे आपकी पॉलिटी की क्लास होती है। चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। आज का देखिए अब अध्याय है, अध्याय औरतों ने बदली दुनिया। पिछले चैप्टर में देखिए हमने पढ़ा था कि औरतें जो घर का काम करती हैं, जिसका कोई टाइम नहीं होता, सुबह से शाम तक उनका काम चलता है, ऐसा नहीं होता कि दो घंटे चार घंटे का काम है, उसको कोई काम नहीं माना जाता है। और यहाँ पर देखिए पढ़ेंगे कि औरतों के बाहर के कामों के बारे में, मतलब बाहर के कामों में उन्हें कैसे मान्यता नहीं दी जाती है, केवल पुरुषों को ही माना जाता है कि वही इसके लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब वही बाहर का काम कर सकते हैं। साथ ही में महिलाओं ने समानता के लिए कुछ लड़ाइयाँ भी लड़ी, वो सारी चीज़ें यहाँ पर देखेंगे। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैंने हाईलाइट भी कर रखा है, इसका पीडीएफ भी मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे तो देखिए फर्स्ट पॉइंट है, भारत में 83.6 प्रतिशत महिलाएं खेतों में काम करती हैं। उनके कामों में पौधों रोप पौधे को रोपना, खरपतवार निकालना, फसल काटना और कुटाई करना शामिल है। फिर भी जब हम किसान के बारे में सोचते हैं तो हम एक पुरुष के बारे में ही सोचते हैं। तो देखिए खेतों में जो कार्य करती हैं उसमें कितनी महिलाएं होती हैं, तिरासी दशमलव छः प्रतिशत, याद रखिएगा। लेकिन जब भी कभी किसान की बात आएगी तो सभी के दिमाग में यही आता है, पुरुषों पुरुष समाज ही से आता है कि दिमाग में वही चीज़ यहाँ पर दी हुई है। लेकिन औरतें भी, ज़्यादा से ज़्यादा औरतें किसानों में, किसानी में लगी हुई हैं। नेक्स्ट है देखिए, कम अवसर और कठोर अपेक्षाएं। रोज़ी मैडम की कक्षा में अधिकांश बच्चों ने नर्स के लिए महिलाओं के और पायलट के रूप में पुरुषों के चित्र बनाए। ऐसा उन्होंने इस कारण किया कि उन्हें लगता है कि घर के बाहर भी महिलाएं कुछ खास तरह के ही काम कर अच्छी तरह कर सकती हैं। उदाहरण के लिए बहुत से लोग मानते हैं कि महिलाएं अच्छी नर्स हो सकती हैं क्योंकि वे अधिक सहनशील और विनम्र होती हैं। इसे परिवार में स्त्रियों की भूमिका के साथ मिलाकर देखा जाता है। इसी प्रकार से माना जाता है कि विज्ञान के लिए तकनीकी दिमाग की ज़रूरत होती है और लड़कियों और महिलाएं तकनीकी कार्य करने में सक्षम नहीं होती हैं। तो देखिए कार्य भी होते हैं जो औरतों और मर्दों के बटे बटे होते हैं, मतलब लोगों का ऐसा मानना होता है। बाकी महिलाएं और आदमी हर काम कर सकते हैं, ऐसा नहीं कहते हम कि हर कोई कोई काम नहीं कर सकता है। लेकिन यहाँ पर लोगों के दिमाग में जो होता है, जैसे रोजी मैडम की एक कक्षा है, अधिकांश बच्चे जो हैं उन्होंने नर्स के रूप में महिलाओं के चित्र बनाए, लेकिन जब पायलट के रूप की बात आई कि पायलट का चित्र बनाओ तो उन्होंने पुरुषों के चित्र बनाए। ऐसा इसलिए कि उनके दिमाग में ये था कि नर्स महिलाएँ बन सकती, पायलट तो केवल और पुरुष बन सकते हैं, महिलाएं ये नहीं बन सकती हैं।
अनेक लोगों की देखिए रूढ़िबद्ध जो धारणाओं में करते हैं, इसलिए बहुत सी लड़कियों को डॉक्टर और इंजीनियर बनाने के लिए अध्ययन करने और प्रशिक्षण लेने के लिए वह सहयोग नहीं मिल पाता है जो लड़कों को मिल पाता है। तो देखिए बड़ी बड़ी जो पढ़ाइयाँ होती हैं, बहुत से लोगों की ऐसी रूढ़िबद्ध धारणाएँ हैं कि नहीं, ये लड़की नहीं कर सकती है। तो जो बड़ी बड़ी चीज़ों की पढ़ाइयाँ होती हैं, जैसे डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, पायलट बनना, तो लोग लड़कियों को पढ़ाते ही नहीं हैं, बल्कि वो लड़कों को ही बस पढ़ाते हैं, लड़कों को ही बस मौका देते हैं। अधिकांश परिवारों में स्कूली शिक्षा पूरी हो जाने के बाद लड़कियों को इस बात के लिए प्रेरित किया जाता है कि वे शादी को अपने जीवन का मुख्य लक्ष्य बना लें। मतलब अगर वो पढ़ना भी चाहें तो उनका यही लक्ष्य रहता है घर वालों का कि बस शादी कर लें, हो गया। ये समझना आवश्यक है कि हमें ऐसे समाज में रह रहे हैं जहाँ सभी बच्चों को अपने चारों ओर की दुनिया के दबावों का सामना करना पड़ता है। कभी यह दबाव बड़ों की अपेक्षाओं के रूप में होता है तो कभी यह हमारे अपने ही मित्रों के गलत तरीके से चिढ़ने, चिढ़ाने के कारण पैदा हो जाता है। लड़कों पर ऐसी नौकरी प्राप्त करने के लिए दबाव होता है जिन्हें, जिनसे उन्हें अधिक वेतन मिले। यदि वे दूसरे लड़कों की तरह व्यवहार नहीं करते हैं तो उन्हें चिढ़ाया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर कुछ काम लड़कियों के होते हैं, कुछ काम लड़कों के, ये समाज का मानना है। और अगर उसके अलावा कोई लड़कियाँ दूसरा काम करने लगती हैं तो लोगों द्वारा चिढ़ाया जाता है, मतलब गलत गलत कमेंट किया जाता है। वही चीज़ यहाँ पर दी हुई है कि उसके कारण, उन कमेंट के कारण लड़कियों का जो होता है या लड़कों का, लड़कों पर भी किया जाता है, क्योंकि मानता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाओ। अगर वो अपने मन के किसी काम पर लग जाएँ जिसमें कम पैसा है तो उन उन पर भी लोगों का ज़रूर होगा। तो उन पर जो कमेंट किया जाता है उसके कारण भी वो लोग अपने कार्य से विचलित होते हैं और उनको कभी कुछ ऐसे भी हो जाते हैं जो उस कार्य को छोड़कर दूसरे कार्य में लग जाते हैं। तो यहीं पर देखिए गलत तरीके से उन पर दबाव बनाया जाता है। नेक्स्ट है परिवर्तन के लिए सीखना। स्कूल जाना आपके जीवन का बहुत महत्वपूर्ण सीखना है हिस्सा है। जैसे जैसे स्कूलों में हर साल अधिकाधिक संख्या में बच्चे प्रवेश ले रहे हैं, हम सोचने लगे हैं कि सब बच्चों के लिए स्कूल जाना एक साधारण बात है। आज हमारी कल्पना करना भी कठिन है कि कुछ बच्चों के लिए स्कूल जाना और पढ़ना की बात या अनुचित बात भी मानी जाती है। कि बहुत ज़्यादा विकास हो चुका है, मतलब बहुत सारे पहले के टाइम में क्या होता था कि बहुत कम लोग स्कूल जाते थे, लेकिन अब बहुत सारे बच्चे स्कूल जाने लगे हैं। लेकिन अभी कुछ जगह ऐसी भी हैं जो पिछड़ी हुई हैं, जहाँ पर स्कूलों की अच्छी से व्यवस्था नहीं है, लेकिन हो रही है धीरे धीरे। तो आज के समय में सोचना कि बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, ये एक अनुचित बात है, क्योंकि बहुत सारी व्यवस्थाएँ हैं, परंतु अतीत में लिखना पढ़ना कुछ लोग ही जानते थे। अधिकांश बच्चे वही काम सीखते थे जो उनके परिवार था और उनके बुज़ुर्ग करते थे। तो देखिए बहुत सा ऐसा देखने को मिलता है कि जो उनके माता पिता जो कार्य करते हैं बच्चे भी वही सीख लेते हैं। और पहले के टाइम में होता था कि पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा मतलब बच्चों को नहीं होता था, बस सीधे वो लोग काम सीखने लगते थे और वही वो लोग करते थे।
लड़कियों की स्थिति और भी खराब थी। उस समाज में जहाँ लड़कों को पढ़ाना लिखाना सिखाया जाता था, लड़कियों को अक्षर तक सीखने की अनुमति नहीं थी। यहाँ तक कि उन परिवारों में भी जहाँ कुम्हारी बुनकर और हस्तकलाएँ सिखाई जाती थी, यह धारणा थी कि लड़कों और औरतों को काम केवल सहायता करने तक ही सीमित था। उदाहरण के लिए कुम्हार के व्यवसाय में स्त्रियाँ मिट्टी एकत्रित करती थी और बर्तन बनाने के लिए उन्हें तैयार करती थी। चूँकि वे चाक नहीं चलाती थी, इसलिए उन्हें कुम्हार नहीं माना जाता था। तो देखिए अलग अलग चीज़ें थी। पहले के टाइम में होता क्या था कि ना तो लड़कियों को पढ़ना लिखना सिखाया जाता था, उनको अक्षर तक नहीं सिखाया जाता था कि ये लोग, इनका काम नहीं है पढ़ना लिखना, इनका बस काम है घर का काम करना। और जो व्यवसाय के भी काम थे, जैसे देखिए कुम्हार, बुनकर मतलब वस्त्र बुनने वाले और हस्तकला वाले, इसमें भी लड़कियों को स्वतंत्र नहीं किया जाता था। मतलब ये लोग सिर्फ हेल्प में लगी रहें, जैसे कुम्हार में मिट्टी बनाती थी लेकिन चाक नहीं पकड़ती थी, क्योंकि माना ही नहीं जाता था कि ये लोग चाक भी पकड़ें। उन्नीसवीं शताब्दी में लगभग 200 वर्ष पूर्व शिक्षा के बारे में कई नए विचार ने जन्म लिया। विद्यालय का अधिक प्रचलन में आ गए और वे समाज जिन्होंने स्वयं कभी पढ़ना लिखना नहीं सीखा था, अपने बच्चों को स्कूल भेजने लगे। तब भी लड़कियों की शिक्षा को विरोध हुआ। इसके बावजूद बहुत सी स्त्रियों और पुरुषों ने बालिकाओं के लिए स्कूल खोलने के प्रयत्न किए। स्त्रियों ने पढ़ना लिखने के लिए संघर्ष भी किया। तो देखिए बहुत सा संघर्ष किया, तब धीरे धीरे यहाँ पर स्त्रियों को पढ़ने लिखने का अवसर दिया गया। और आज के समय में तो देखिए कितनी ज़्यादा औरतें आगे हैं, पढ़ाई लिखाई में भी पुरुषों से भी आगे हैं। आइए हम राज सुंदरी का अनुभव पढ़ें। राज सुंदरी देवी हैं एक अठारह सौ से अठारह सौ नब्बे तक इनका एक अनुभव है जो यहाँ पर बताया है। 200 वर्ष पूर्व पश्चिम बंगाल में पैदा हुई। 60 वर्ष की अवस्था में उन्होंने बंगला भाषा में अपनी आत्मकथा लिखी। उनकी पुस्तक याद रखिएगा, उनकी पुस्तक कौन सी थी? रमाबाई अमीर जुबान थी उनकी पुस्तक, याद रखिएगा। किसकी पुस्तक थी ये? तो यहाँ पर देखिए साफ साफ दिया हुआ है कि रास रास सुंदरी देवी की पुस्तक थी अम, अमार जुबान, अमार जीबोन थी, अमार जीबोन। किसी भारतीय महिला द्वारा लिखित पहली आत्मकथा है। राज सुंदरी देवी एक धनवान जमींदार परिवार की गृहिणी थी। तो याद रखिएगा भारतीय महिला द्वारा लिखी पहली आत्मकथा कौन सी है? अमार जीबोन। किसके द्वारा लिखी गई है? राज सुंदरी द्वारा। उस समय लोगों का विश्वास था कि यदि लड़की पढ़ती लिखती है तो वह पति के लिए दुर्भाग्य लाती है और विधवा हो जाती है। इसके बावजूद उन्होंने अपनी शादी में के बहुत समय बाद ही स्वयं ही छुप छुप कर पढ़ना लिखना सीखा था। उन्होंने देखिए अपनी आत्मकथा में लिखा है कि मैं अत्यंत सवेरे ही काम करना शुरू कर देती थी और इधर आधी रात हो जाने के बाद भी काम में लगी रहती थी। बीच में भी विश्राम नहीं होता था। उस समय मैं केवल चौदह वर्ष की थी। मेरे मन में एक अभिलाषा पनपने लगी, मैं पढ़ना सीखूंगी और एक धार्मिक पांडुलिपि पढ़ूंगी। मैं अभागी थी, उन दिनों स्त्रियों को नहीं पढ़ाया जाता था। बाद में मैं स्वयं ही अपने विचारों का विरोध करने लगी। मुझे क्या हो गया, स्त्रियां पढ़ती नहीं हैं, फिर मैं कैसे पढ़ूंगी। फिर मुझे एक स्वप्न आया, मैं चैतन्य भागवत, एक संत का जीवन पढ़ रही थी। बाद में दिन के समय जब मैं रसोई में बैठी हुई भोजन बना रही थी, मैंने अपने पति को सबसे बड़े बेटे से कहते हुए सुना, विपिन, मैंने अपनी चैतन्य भागवत यहाँ छोड़ी है। जब मैं इसे मंगाऊँ तुम मुझे अंदर ले आना, तुम इसे अंदर ले आना। वे पुस्तक वहीं छोड़कर चले गए। जब पुस्तक अंदर रख दी मैं गई, मैंने चुपके से उसका एक पन्ना निकाल लिया और सावधानी से उसे छुपा दिया। उसे छुपाना भी एक बड़ा काम था, क्योंकि किसी को भी वह मेरे हाथ में नहीं दिखना चाहिए था। मेरा सबसे बड़ा बेटा उस समय ताड़ के पत्तों पर लिखकर अक्षर बनाने का अभ्यास कर रहा था। उससे, उसमें से भी मैंने एक छिपा दिया। जब मौका मिलता जाता मैं अपनी और उस पन्ने के अक्षरों का मिलान अपने याद किए गए अक्षरों से करती। मैंने उन शब्दों को भी मिलान करने की कोशिश की। तो यहाँ पर देखिए इनकी पूरी कहानी दी गई है। ये जो हैं राज रास सुंदरी जी, इन्होंने कैसे पढ़ना लिखना सीखा, इंपॉर्टेंट नहीं है देखिए इसमें ज़्यादा कुछ, इसका पीडीएफ में शेयर कर दूंगी, आप लोग पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। पूरी कहानी देखिए यहाँ पर दी गई है। साथ ही में एक ये लाइन है कि राज सुंदरी देवी के अक्षर ज्ञान ने उन्हें चैतन्य भागवत पढ़ने का अवसर दिया। तो उनका बच्चा देखिए पढ़ रहा था, सीख रहा था, उसी से धीरे धीरे उन्होंने भी सीखा और उसी से उन्होंने चैतन्य भागवत पढ़ने का उन्हें अवसर मिला। साथ ही में स्त्रियों के जीवन के बारे में जानने का एक अवसर दिया। राजसुंदरी देवी ने अपने दैनंदिनी जीवन में अनुभव का विस्तार से लिखा है। ऐसे भी दिन होते हैं जब उन्हें दिन भर में क्षण भर का भी विश्राम नहीं मिलता था, इतना समय भी नहीं कि वे जरा बैठकर कुछ खा लेती। तो देखिए औरतों का काम था, कभी कभी ऐसा भी दिन आ जाता है कि एक भी टाइम नहीं मिलता बैठने का। रुकैया सखावत हुसैन और लेडी लैंड का उनका सपना। तो देखिए इनका भी एक सपना था, रुकैया सखावत हुसैन का लेडी लैंड का सपना था। रुकैया सखावत हुसैन 1880 से 1932 एक धनी परिवार में पैदा हुई थी, जिनके पास बहुत ज़मीन थी। यद्यपि उन्हें उर्दू पढ़ना और लिखना आता था, परंतु उन्हें बंगला और अंग्रेजी सीखने से रोका गया। तो इन्हें भी देखिए रोका गया। इनसे भी संबंधित ये पूरी कहानी है, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। एक चीज़ है ये देखिए कि 1910 में उन्होंने कोलकाता में लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला जो आज भी कार्य कर रहा है। बात करें अगर वर्तमान में शिक्षा और विद्यालयों की, वर्तमान में से क्या हाल है, तो आज के युग में लड़के और लड़कियां विशाल संख्या में विद्यालय जा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि लड़कियों और लड़कियों की शिक्षा में अंतर है। भारत में हर दस वर्ष में जनगणना होती है, जिसमें पूरे देश में जनसंख्या की जनगणना की जाती है, जिसमें भारत में रहने वालों के जीवन के बारे में भी विस्तृत जानकारी की जाती है। देखिए जनगणना जो होती है उसमें सारा वर्णन होता है कि कितने साक्षर हैं, कितने निरक्षर हैं, कितने स्कूल जाते हैं, कितने बिल्कुल स्कूल भी नहीं जाते, सारा वर्णन उसमें होता है। तो वही चीज़ यहाँ पर दी गई है। भारत में रहने वालों के जीवन के बारे में विस्तृत जानकारी एकत्रित की जाती है, जैसे उनकी आयु, पढ़ाई, उनके द्वारा किए जाने वाले काम आदि। इस जानकारी का इस्तेमाल हम अनेक अनेक बातों के आकलन के लिए करते हैं, जैसे शिक्षित लोगों की संख्या तथा स्त्री और पुरुषों का अनुपात, कितना अनुपात है स्त्री पुरुषों का, साथ ही में कितने शिक्षित लोग हैं, सभी चीज़ों की जानकारी यहाँ से मिल जाती है जनगणना से। 1961 की जनगणना के अनुसार जब लड़कों और पुरुषों का 40 प्रतिशत शिक्षित था, तो देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना दी गई है कि उसके अनुसार बुक आपकी देखिए दो हज़ार तेईस चौबीस न्यू बुक से ही मैं पढ़ा रही हूँ, लेकिन यहाँ पर उन्नीस सौ इकसठ की दी हुई है कि उस समय क्या था कि जो लड़कों और पुरुषों का शिक्षित अनुपात था मतलब चालीस प्रतिशत लड़के और पुरुष शिक्षित थे। इसकी तुलना में अगर लड़कियों की बात करें, लड़कियों और स्त्रियों की तो केवल पंद्रह प्रतिशत ही शिक्षित थी। तो ये देखिए बात है उन्नीस सौ इकसठ की। दो हज़ार ग्यारह की यहाँ पर बात की जाए तो लड़कियों और पुरुषों की संख्या से बढ़कर बयासी प्रतिशत हो गई थी। मतलब यहाँ पर जो चालीस प्रतिशत थी वो बढ़कर बयासी प्रतिशत हो गई। शिक्षित लड़कियों और स्त्रियों की संख्या पैंसठ प्रतिशत हो गई। तो ये भी देखिए पंद्रह से बढ़कर पैंसठ हो गई, लेकिन फिर भी अभी पुरुषों के बराबर नहीं है। इसका असर यही हुआ कि पुरुषों और स्त्रियों के दोनों के बीच ऐसे लोगों का अनुपात बढ़ गया जो पढ़ लिख सकते हैं और जिन्हें कुछ हद तक शिक्षा मिल चुकी है। लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं, सभी स्त्रियों की तुलना में पुरुषों का प्रतिशत अधिक है, इनके बीच का अंतर अभी समाप्त नहीं हुआ है। तो देखिए जब दोनों का अनुपात समान हो जाएगा तभी ये माना जाएगा कि हाँ शिक्षा के क्षेत्र में भी इनके बीच का अंतर समाप्त हो गया है, मतलब अब दोनों को समान रूप से पढ़ाया जाने लगा है। तो ये देखिए डाटा है, याद रखिएगा। ये यहाँ पर देखिए स्कूल शिक्षा में औसत वार्षिक ड्रॉप आउट दर, मतलब स्कूली शिक्षा से जो बच्चे छोड़ देते हैं बीच में पढ़ाई करते करते, वही चीज़ यहाँ पर दी गई है कि कितने बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं। प्राथमिक कक्षा, माध्यमिक कक्षा और उच्च माध्यमिक तीनों का अलग अलग दिया गया है। लड़के लड़कियाँ, तो देखिए लड़के चार दशमलव तीन छः, लड़कियाँ तीन दशमलव आठ आठ और योग कुल हो गया चार दशमलव एक तीन। ऐसे ही लड़के अनुसूचित जाति लड़कियाँ योग, लड़के अनुसूचित जाति लड़कियाँ। तो देखिए यहाँ पर सारा डाटा दिया गया है कि कितने बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं। ऊपर की दी गई तालिका में इस बात का ध्यान दिया होगा कि सब लड़कियों की श्रेणी की तुलना में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की लड़कियों की स्कूल छोड़ने की दर अधिक है। इसलिए अर्थ यह हुआ कि दलित व आदिवासी पृष्ठभूमि की लड़कियों में स्कूल में रहने की संभावना कम रहती है। मतलब ये लोग दलित आदिवासी जाति की जो होती हैं, लोग जल्दियाँ स्कूल छोड़ देते हैं, घर वाले छुड़वा देते होंगे। वर्ष 2011 की जनगणना से यह भी पता चलता है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति लड़कियों की अपेक्षा मुस्लिम लड़कियों की प्राथमिक शिक्षा पूरी करने की संभावना और भी कम रहती है। मतलब जो मुस्लिम लड़कियां होती हैं उनकी जो शिक्षा की संभावना है बहुत ही कम रहती है अनुसूचित जाति और जनजाति की अपेक्षा भी। मुस्लिम लड़कियां स्कूल में लगभग तीन वर्ष रह पाती हैं, जबकि अन्य समुदायों की लड़कियां स्कूल में चार वर्ष का समय बिता पा रही हैं। तो ये देखिए जानकारी जनगणना के अनुसार पाई गई है। दलित, आदिवासी और मुस्लिम वर्ग के बच्चों के स्कूल छोड़ देने के अनेक कारण हैं। देश के अनेक विभागों में विशेषकर ग्रामीण और गरीब क्षेत्रों में नियमित रूप से पढ़ाने के लिए उचित स्कूल हैं, ना ही शिक्षक। तो देखिए बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पर ना ही उचित स्कूल है और ना ही ऐसे शिक्षक, ये भी एक कारण है। यदि विद्यालय घर के पास ना हो और लाने ले जाने के लिए किसी साधन जैसे बस या वैन आदि की व्यवस्था ना हो तो अभिभावक लड़कियों को स्कूल नहीं भेजना चाहते हैं। कुछ परिवार अत्यंत निर्धन होते हैं और अपने बच्चों को पढ़ाने का खर्चा नहीं उठा पाते। तो अलग अलग कारण यहाँ पर दिए गए हैं। बहुत से ऐसे परिवार होते हैं जो कहते हैं नहीं हम ऐसे दूर स्कूल नहीं भेजेंगे, पास में होता तो भेज देते, इस कारण से भी शिक्षा नहीं उनको मिल पाती है। साथ ही में कुछ ऐसे भी परिवार होते हैं जो खर्चा नहीं उठा पाते।
बहुत से बच्चे स्कूल भी इसलिए भी स्कूल छोड़ देते हैं क्योंकि उनके साथ उनके शिक्षक और सहपाठी भेदभाव करते हैं। तो देखिए, पहले के टाइम में भी ऐसा होता था और अभी भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि उनके साथ भेदभाव किया जाता है, जिसके कारण भी वो लोग स्कूल छोड़ देते हैं। 2014 में शुरू हुई बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ अभियान। तो देखिए, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ अभियान कब से शुरू हुआ था तो याद रखिएगा 2014 से। बात करें महिला आंदोलन की तो महिलाओं ने देखिए कुछ आंदोलन भी किए हैं। अब महिलाओं और लड़कियों को पढ़ने और स्कूल जाने का अधिकार है। अन्य क्षेत्र भी हैं जैसे कानूनी सुधार, हिंसा और स्वास्थ्य, जहाँ लड़कियों और महिलाओं की स्थिति बेहतर हुई है, क्योंकि बहुत सारे कानून देखिए बना दिए गए हैं महिलाओं की हिंसा से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित, लड़कियों महिलाओं की बेहतर स्थिति हुई है, जिसके कारण बहुत सारे कानून हैं, जिसके कारण अब कोई उनके साथ दुर्व्यवहार नहीं कर सकता है। ये परिवर्तन अपने आप ही नहीं आए, औरतों ने व्यक्तिगत स्तर पर और आपस में मिलकर इन परिवर्तनों के लिए संघर्ष किया है। तो जब औरतों ने संघर्ष किया है तब उन्हें ये नियम बनाए गए उनके लिए और उनके लिए ये कार्य किए गए हैं। इन संघर्षों को महिला आंदोलन कहा जाता है। देश के विभिन्न भागों में कई औरतें, कई महिला संगठन इस आंदोलन के हिस्से हैं। कई पुरुष भी महिला आंदोलन का समर्थन करते हैं। इस आंदोलन से जुटे लोग की मेहनत, निष्ठा और उनकी विशेषताओं को इसे बहुत ही जीवंत आंदोलन बनाती है। इसमें चेतना जागृत करने, भेदभावों का मुकाबला करने और न्याय हासिल करने का उपयोग किया गया है। इनकी कुछ झलकियाँ आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये देखिए, महिलाओं का आंदोलन है। महिलाओं ने आंदोलन किया जिसके बाद उन्हें कुछ स्वतंत्रताएँ मिली। साथ ही में अभियान, भेदभाव और हिंसा के विरोध में अभियान चलाना महिला आंदोलन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। उनके साथ भेदभाव महिलाओं के साथ किया जाता है, हिंसा किया जाता है, जिसके कारण उन्होंने बहुत सारे ऐसे संगठन हैं जिन्होंने आंदोलन चलाया कि ये गलत बात है, हमारे साथ ना ही भेदभाव किया जाए और ना ही हिंसा किया जाए। अभियानों के फलस्वरूप नए कानून भी बने हैं। यह 2006 में एक कानून बना जिससे घर के अंदर शारीरिक और मानसिक हिंसा को भोग रही औरतों को कानून सुरक्षा दी जा सके। बहुत सी ऐसी औरतें होती हैं जिनको अपने घर के अंदर ही उनकी हिंसा की जाती है, शारीरिक हिंसा, मानसिक हिंसा, हर तरह से उनकी हिंसा की जाती है। तो उनके लिए देखिए 2006 में कानून बना है, इस कानून से उनकी रक्षा की जाती है, वो इस कानून की हेल्प ले सकती हैं। इस तरह महिला आंदोलनों के अभियान के कारण उन्नीस सौ सत्तानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने कार्य के स्थान पर और शैक्षणिक संस्थानों में महिलाओं के साथ होने वाली यौन प्रताड़ना से उन्हें सुरक्षा प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। एक और उदाहरण देखिए, 1980 के दशक की बात है, में देश भर में महिला संगठनों ने दहेज हत्याओं के खिलाफ आवाज़ उठाई। तो देखिए, ऐसा भी होता है कि बहुत सी लड़कियों को दहेज के कारण उनको मार दिया जाता है या वो लोग खुद सुसाइड कर लेती है क्योंकि उनको प्रताड़ित किया जाता है। नवविवाहित युवतियों को उनके पति और ससुराल के लोगों द्वारा दहेज के लालच में मौत के घाट उतार दिया जाता था। कब देखिए, 1980 के दशक की बात है ये। उसी समय समय महिलाओं ने दहेज से संबंधित ही आवाज़ उठाई थी।
महिला संगठनों द्वारा इस बात की कड़ी आलोचना की गई कि कानून अपराधियों का कुछ नहीं कर पा रहा है। इस मुद्दे पर महिलाएँ सड़कों पर निकल आईं। उन्होंने अदालत के दरवाजे खटखटाए और आपस में अनुभव व जानकारियों का आदान प्रदान किया। अंततः यह समाज एक बड़ा सार्वजनिक मुद्दा बन गया और अखबारों में छाने लगा। दहेज से संबंधित कानून को बदला गया ताकि दहेज मांगने वाले परिवार को दंडित किया जा सके। तो देखिए, अब ये कानून है, कोई दहेज नहीं मान सकता, लेकिन चलता है, लोग अभी भी देते हैं, लेकिन कोई मांग नहीं सकता। अगर कोई ज़बरदस्ती करता है तो उस पर आप कानूनी हेल्प ले सकते हैं। कानून बिल्कुल भी उनको ये अनुमति नहीं देता लोगों को कि आप दहेज मांगो। आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को दुनिया भर की औरतें अपने संघर्षों को ताज़ा करने और जश्न मनाने के लिए इकट्ठी होती हैं। तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? आठ मार्च को मनाया जाता है, इंटरनेशनल वुमेन डे, जिसमें क्या होता है कि औरतें जो होती हैं अपने संघर्षों को, मतलब क्या क्या उन्होंने संघर्ष किया है समानता पाने के लिए, ताज़ा करने के लिए बहुत सारी औरतों के जो संगठन होते हैं वो लोग इकट्ठे होते हैं और जश्न मनाते हैं। हर साल चौदह अगस्त को वाघा में भारत पाकिस्तान की सीमा पर हज़ारों लोग इकट्ठा होते हैं और एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित करते हैं। ऊपर की तस्वीर में भारत और पाकिस्तान के लोगों के बीच बंधुत्व प्रदर्शित करते हुए औरतें जलती हुई मोमबत्तियाँ उठा रही हैं। तो देखिए, चौदह अगस्त को वाघा में ये भारत पाकिस्तान की सीमा में ये प्रोग्राम मनाया जाता है। ये लोग औरतें जो हैं मोमबत्तियाँ लिए जश्न ये लोग भी मना रही हैं। तो यहाँ पर देखिए, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं मैंने आपको बता दिया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, साथ ही में जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.